Hello friends and welcome to our channel. My name is Adarsh Krishna and you are watching Bright Academy channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं josaa 2020 counselling के Schedule के बारे में। जो भी आपके डेट फिक्स किए गए हैं, डिफरेंट इवेंट्स जो आपके josaa counselling में होने वाले हैं उसके लिए, उसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। और मुझे उम्मीद है कि आपको josaa के बारे में पता होगा, लेकिन जिसे नहीं पता उसके लिए मैं ब्रीफली बता देता हूँ कि josaa क्या है। ओके, तो josaa का पूरा नाम आपका joint seat allocation authority. Basically एक अथॉरिटी है जो कि रिस्पॉन्सिबल है आपके डिफरेंट IITs, NITs, IIITs और GFTIs में एडमिशन करवाने के लिए। और एडमिशन करवाने के लिए अथॉरिटी हर साल Counselling कंडक्ट करवाती है, जिसमें स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट करके इन कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हैं JEE Main और JEE Advanced के रैंक के बेसिस पे। ओके, इस पूरे josaa counselling में काफ़ी सारे प्रोसेसेस और प्रोसीड्योर्स इन्वॉल्व है। और अगर आप इसके बारे में डिटेल में जानना चाहते हो तो आप हमारे चैनल पे अवेलेबल है josaa counselling करके एक वीडियो, उसको देख सकते हो। इसको देखने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली आप अपने स्क्रीन पे टैप करो, आपको टॉप राइट कॉर्नर पे एक आई बटन दिखेगा, उस आई बटन पे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हो, या फिर वीडियो का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में भी दे दूंगा। ओके, अब हम बात करते हैं कि पूरे Counselling के Schedule के बारे में। तो जो आपका JEE Main का रिजल्ट है वो 11 सितंबर को आया था। JEE Advanced का जो रिजल्ट है वो 5 अक्टूबर को आएगा और उसके अगले ही दिन से आपका Counselling का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा और ये खत्म होगा आपका 13 नवंबर को। ठीक है, जो पूरा Counselling का आपका प्रक्रिया है वो आपका 13 नवंबर को ख़त्म होने वाला है और 6 अक्टूबर से शुरू होने वाला है। तो डेट्स के बारे में जानने से पहले थोड़ा समझ लेते हैं कि इस Counselling में आपका पूरा होगा क्या। तो इस Counselling में आपको सबसे पहले josaa dot nic dot in के वेबसाइट पर 6 तारीख को जाके रजिस्टर करना है। ओके, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको चॉइस फिलिंग करना है। चॉइस फिलिंग करने के बाद आपको क्या होगा, 6 राउंड्स कंडक्ट किए जाएंगे। Counselling में आपके 6 राउंड्स कंडक्ट किए जाएंगे। इस साल पहले 7 राउंड्स होते थे। ओके, 6 राउंड्स में आपका सीट अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा, आपको कौन सा कॉलेज मिला, आपको कौन सा ब्रांच मिला, इसके बारे में आपको सीट अलॉटमेंट रिजल्ट के थ्रू हर राउंड में बताया जाएगा। तो ये बेसिक प्रोसेस है आपके, जो कि आपको फॉलो किया जाएगा Counselling के दौरान। तो आप देखते हैं डिफरेंट डेट्स को। ओके, तो 6 अक्टूबर को आपका 10 बजे जो है वो जो रजिस्ट्रेशन पोर्टल है वो चालू हो जाएगा। तो वहाँ पे कैंडिडेट जाके रजिस्टर कर सकते हैं, अपना चॉइस फिल कर सकते हैं। चॉइस फिलिंग में आपको क्या करना है, आपको अपना जो मनपसंद कॉलेजेस हैं, जो आपको अपने रैंक के हिसाब से कॉलेजेस मिल सकते हैं, उनको हमें फिल करना है। सिंपली आपको चॉइस फिलिंग में क्या करना है, चॉइस फिलिंग में जो आपको आपके रैंक के हिसाब से जो कॉलेज या ब्रांच मिल सकता है उसका लिस्ट आपको सबमिट करना है josaa को, ताकि वो आपको सीट अलॉट कर पाए उसके अनुसार। ठीक है, जैसे आप पहले नंबर पे कौन सा कॉलेज या ब्रांच चाहते हो, अगर आपको वो नहीं मिलता तो आप सेकंड नंबर पे कौन सा कॉलेज या ब्रांच चाहते हो, इसी तरह आप थर्ड फोर्थ फिफ्थ नंबर पे कौन सा कॉलेज या ब्रांच चाहते हो उसका लिस्ट आपको सबमिट करना है। लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को चॉइस फिलिंग में दिक्कत आती है क्योंकि बहुत लोगों को पता ही नहीं चलता कि उनके रैंक के हिसाब से उन्हें कौन सा अच्छा कॉलेज या अच्छा ब्रांच मिल रहा है। ओके, बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता नहीं चलता, और जो स्टूडेंट्स को पता चलता है कि उनके रैंक के हिसाब से कौन सा कॉलेज या ब्रांच उन्हें मिल रहा है, तो काफ़ी सारे ब्रांचेस और कॉलेजेस वो मिस कर देते हैं क्योंकि सारे इन्फॉर्मेशन उसके पास अवेलेबल नहीं है। तो इसका एक आसान सा सॉल्यूशन है, हमने हमारे चैनल पे एक फ्री काउंसलिंग सपोर्ट करके एक प्रोग्राम स्टार्ट किया है जिसको आप फ्री ऑफ कॉस्ट अवेल कर सकते हो। बस आपको सिंपली क्या करना है, हमारे इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट सेक्शन में जो भी आपका रैंक है JEE Main या JEE Advanced का, उसे वहाँ पे कमेंट कर दो। आपके कमेंट करने के कुछ ही देर बाद हम रिप्लाई करेंगे आपको आपके लिस्ट ऑफ कॉलेजेस और ब्रांच के साथ, यानी आपको कौन सा कॉलेज या ब्रांच मिल सकता है, कंप्लीट लिस्ट हम आपको प्रोवाइड करेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। ओके, तो सिंपली आपको क्या करना है, आपका जो रैंक है वो हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है, इस वीडियो को लाइक शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो आपका 6 अक्टूबर को क्या करना है, 6 अक्टूबर को आपको रजिस्ट्रेशन करना है, आपका रजिस्ट्रेशन पोर्टल में चॉइस फिलिंग करना है। और जो आर्किटेक्चर के स्टूडेंट्स हैं जो IIT में डबल ए टी एग्जाम के थ्रू एडमिशन लेना चाहते हैं, उनका रजिस्ट्रेशन एलेवेंथ ऑफ अक्टूबर से स्टार्ट होगा क्योंकि उनका रिजल्ट थोड़ा लेट से आने वाला है। ओके, उसके बाद 12 और 14 अक्टूबर को क्या है, mock seat allocation. Mock seat allocation यानी जैसे एक डेट ले लो 12 अक्टूबर, तो 12 अक्टूबर तक जितने भी स्टूडेंट्स ने काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन किया होगा उन स्टूडेंट्स में किन बच्चे को कौन सा कॉलेज या ब्रांच मिल सकता है वो आपको शो किया जाएगा। ठीक है, ये रियल नहीं है, आपको अलॉट नहीं किया गया, ये बस आपको समझाने के लिए कि सीट अलॉटमेंट का प्रोसेस क्या होता है वो समझाने के लिए एक मॉक सीट एलोकेशन होता है। ठीक है, दो यहाँ पे, एक आपका 12 अक्टूबर को, फिर आपका 14 अक्टूबर को। और जो आपका रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है वो फिफ्टींथ अक्टूबर है, तो ध्यान से आप रजिस्ट्रेशन कर देना 15 अक्टूबर से पहले, क्योंकि अगर आप अपॉर्चुनिटी मिस कर देते हो तो आपका पूरा सीट लॉस होगा, एकेडमिक ईयर भी लॉस हो जाएगा, क्योंकि कोई भी डेट में यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, डेट चेंज नहीं किया जाएगा आपके लिए। ओके, लास्ट डेट है 15 अक्टूबर, यानी 15 अक्टूबर लास्ट डेट है। उसके बाद 16 अक्टूबर को वो अपना जो भी डाटा वेरिफिकेशन और डाटा वैलिडेशन करेंगे, जो भी उन्होंने सीट एलोकेट किया होगा। और 17 अक्टूबर को 10 बजे के करीब जो भी आपका राउंड वन का रिजल्ट है, राउंड वन का जो सीट अलॉटमेंट रिजल्ट है वो आपका पब्लिश कर दिया जाएगा। इससे आपको पता चलेगा कि आपके रैंक के अनुसार आपको कौन सा कॉलेज, कौन सा ब्रांच मिला है। ओके, जो कि आप अपने जिस पोर्टल पे आपने रजिस्टर किया होगा वहाँ पे आप जाके चेक कर सकते हो अपना सीट अलॉटमेंट रिजल्ट। उसके बाद आपको क्या करना है, 17 से 19 अक्टूबर के बीच में आपको ऑनलाइन रिपोर्टिंग करनी है। ऑनलाइन रिपोर्टिंग में क्या करना है, आपको सीट एक्सेप्टेंस फ़ी देना है। Seat acceptance fee around thirty five thousand last year लगा था, तो इस साल भी करीब करीब उतना ही लगेगा आपका सीट एक्सेप्टेंस फ़ी। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। अगर मान लो आप ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हो, क्लास टेंथ का मार्कशीट, क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट एक्सेट्रा, आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ेंगे। ओके, उसके बाद ये आपके सारे डॉक्यूमेंट्स अथॉरिटी के द्वारा वेरीफाई किया जाएगा और अगर उन्हें कोई भी गड़बड़ लगता है तो आपको क्वेरी भेजेंगे, जिसका रिस्पॉन्स का लास्ट डेट आपका ट्वेंटी ऑफ अक्टूबर है। जब आप क्वेरी का रिस्पॉन्स दे दोगे तभी आपका सीट एक्सेप्टेंस जो प्रोसेस है वो कंप्लीट होगा, वरना आपको सीट अलॉट नहीं किया जाएगा। ठीक है, आपका सीट एक्सेप्ट नहीं होगा। उसके बाद 21 अक्टूबर को आपका सेकेंड राउंड का रिजल्ट आएगा। शाम को 5 बजे और 10 बजे के करीब जो भी आपका सीट भरे हैं या फिर सीट खाली बचे हैं उसका भी लिस्ट पब्लिश कर दिया जाएगा। तो राउंड टू में भी अभी आपका सिमिलर प्रोसेस है जैसा आपका राउंड वन में रहा था। आपको ऑनलाइन रिपोर्टिंग करनी है 22 से 23 अक्टूबर के बीच में। लेकिन आपको यहाँ पे एक और नया चीज़ मिलता है कि अगर आपको कोई सीट मिला है या फिर नहीं मिला है, आप चाहते हो कि मैं उस सीट को छोड़ दूँ या फिर पूरे Counselling में आप पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते, तो आप सीट विड्रॉ कर सकते हो या फिर पूरे Counselling process से एग्जिट कर सकते हो राउंड टू से लेकर राउंड फाइव तक। आपको राउंड टू से लेकर राउंड फाइव तक पूरा फ्रीडम है कि आप कभी भी सीट विड्रॉ कर सकते हो, पूरे Counselling process से एग्जिट कर सकते हो। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो सिमिलर प्रोसेस है आपका क्वेरी रिस्पॉन्ड करने का लास्ट डेट 24 अक्टूबर और फिर आपका विड्रॉवल का यहाँ पे डेट है 22 अक्टूबर से लेकर 24 अक्टूबर तक, withdrawal of seat, exit from seat allocation process round two. Similar आपका प्रोसेस है राउंड थ्री में, आपका सत्ताईस अक्टूबर से यहाँ पे देखते हो 26 अक्टूबर को आपका राउंड थ्री का रिजल्ट आएगा और जो पूरा राउंड थ्री का आपका प्रोसेस है वो ट्वेंटी नाइन ऑफ अक्टूबर तक चलेगा। उसके बाद देख सकते हो राउंड फोर का भी सिमिलर प्रोसेस है आपका, थर्टीएथ ऑफ अक्टूबर को आपका राउंड फोर का रिजल्ट आएगा और जो पूरा आपका राउंड फोर का प्रोसेस है ये आपका दो नवंबर तक चलेगा। उसके बाद जो आपका फिफ्थ राउंड का सीट अलॉटमेंट रिजल्ट है वो तीन नवंबर को शाम पाँच बजे पब्लिश किया जाएगा और सिमिलरली आपका जो भी सीट भरे हैं, नहीं भरे हैं, खाली हैं, उसका जो लिस्ट है वो दस बजे के करीब पब्लिश कर दिया जाएगा। और जो आपका राउंड फाइव का जो पूरा कंप्लीट प्रोसेस है वो चलेगा आपका, आप यहाँ पे देख सकते हो छः नवंबर तक। फिर आपका सात नवंबर को जो राउंड सिक्स का, राउंड सिक्स का सीट अलॉटमेंट रिजल्ट है वो आपका पब्लिश होगा। तो यहाँ पे ध्यान रखना राउंड सिक्स में थोड़ा यहाँ पे कुछ बाकी प्रोसेसेस से जो बाकी राउंड है उससे कुछ अंतर है यहाँ पे। ये देखो जो सिक्स राउंड है ये IIITs के लिए फाइनल राउंड है, लेकिन N I Ts, triple I Ts और GFTIs के लिए फाइनल राउंड नहीं है, क्योंकि जो इसके josaa Counselling के बाद भी एक और Counselling होता है C S A B counselling. जो seat N I Ts, triple I Ts और GFTIs में खाली रह जाते हैं वो आपका सी सैब Counselling के थ्रू फिल किया जाता है, लेकिन IIITs का जो सीट्स है वो सी सैब Counselling के थ्रू फिल नहीं किया जाता। तो josaa Counselling का सिक्स राउंड उसका लास्ट राउंड है। इस राउंड के बाद आपको IIITs में एडमिशन नहीं मिल सकता इस साल। ओके, तो इसमें भी ऑलमोस्ट सिमिलर प्रोसेस आपको एट्थ ऑफ नवंबर को ऑनलाइन रिपोर्टिंग करना है, सीट एक्सेप्टेंस फ़ी देना है, डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और जो भी आपको रिस्पॉन्स मांगा जाएगा, क्वेरी मांगा जाएगा, वो आपको वहाँ पे सबमिट करना है। लेकिन IIITs के लिए एक और फ्रीडम है कि अगर वो रिपोर्टिंग ऑनलाइन नहीं करते तो वो डायरेक्टली फिजिकली IIT में भी जाके रिपोर्टिंग कर सकते हैं। रिपोर्टिंग में also be done at admitting IIT, final round for IITs। Okay, नौ नवंबर को आपका है last day to respond to query round six, final round for IITs। उसके बाद नौ से तेरह नवंबर तक आपको टाइम दिया गया जो भी आपका फाइनल एडमिशन प्रोसेस है उसको कंप्लीट करने के लिए। आपको फिजिकली, मोस्ट प्रोबेबली आपको फिजिकली आपके अलॉटेड इंस्टीट्यूट में विजिट करना पड़ेगा और वहाँ पे जाके आपको अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ेंगे जो भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होंगे, और आपको वहाँ पे अपना एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट करना पड़ेगा। लेकिन कोविड नाइन्टीन का सिचुएशन जो है वो अच्छा नहीं रहा तो ये सारे प्रोसेस आपके ऑनलाइन भी हो सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है। Document verification for acceptance of seat और withdrawal of seat by physical mode at admitting allotted institutes only. Round 6 for NIT plus system. Okay, in case the situation does not permit the physical presence of candidate at admitting institute, the above process will be done online. जैसा कि अभी आपको पता है कोविड नाइन्टीन सिचुएशन चल रहा है, तो मे भी सारे प्रोसेस ऑनलाइन भी हो सकते हैं, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आपको फिजिकली विजिट करना पड़ेगा आपके अलॉटेड इंस्टीट्यूट पे। ओके सो गाइज, इस वीडियो में हमने बात की जो भी डिफरेंट आपके स्केड्यूल हैं इवेंट्स के, जो josaa 2020 counselling के दौरान आपके इवेंट्स होने वाले हैं, डिफरेंट स्केड्यूल जो वहाँ पे फिक्स किए गए हैं उसको हमने डिटेल में डिस्कस किया इस वीडियो में। Okay, so that's all in this video guys. If you find this video helpful, please like and share this video with your friends and do subscribe to our channel to get more updates. Thanks for watching.